हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे चैनल में। यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो उस रेड बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आगे आने वाली कोई भी नई नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए आज की नई नोटिफिकेशन पे बात करते हैं। आज की नई नोटिफिकेशन आ रही है एसएससी की तरफ से, SSC MTS की तरफ से एक नई रिक्रूटमेंट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। एमटीएस मल्टीटास्किंग के लिए जो नई वैकेंसी आई है वो ग्रुप सी के लिए पोस्ट निकाली गई है, उसके बारे में चलिए आपसे बात कर लेते हैं। इन्होंने यहाँ पे बताया है कि जो वैकेंसी निकाली गई है एमटीएस के लिए वो उसमें उसके लिए पोस्ट अभी नहीं बताया गया है, जो कि यहाँ पे इन्होंने लिख दिया will be intimated letter. और दूसरी जो पोस्ट है havildar in CBIC and CBN दोनों मिला करके 3603 वैकेंसी उन्होंने यहाँ पे बता दी है। तो स-, सबसे पहले इन्होंने यहाँ पे अपने नोटिफिकेशन में यहाँ पे इन्होंने डेट्स के बारे में बता दिया है कि कौन-कौन सी डेट पे क्या-क्या एप्लीकेबल हैं। तो चलिए इन डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे इन्होंने बताया है कि जो ऑनलाइन स्टार्ट डेट है एग्जामिनेशन के लिए जो ये फॉर्म भरी जाएगी वो 22 तारीख से 22 मार्च से स्टार्ट हो गई है और इसकी जो एप्लीकेशन को फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है वो 30 चार दो हज़ार बाईस यानी कि 30 अप्रैल तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट ऑफ पेमेंट के बारे में भी इन्होंने बता दिया है जो कि 2/5/2022 तक है। आगे बढ़ते हैं तो इन्होंने यहाँ पे एज लिमिट के बारे में बता दिया है कि एज लिमिट जो यहाँ पे इन्होंने बताया है वो 18 टू 25 इयर्स बताई है MTS and havildar in CBN department of revenue के में। और दूसरा इन्होंने एक और चीज़ बताया है इसी के साथ 18 टू 27 इयर्स उन लोगों के लिए हैं, उन कैंडिडेट्स छात्रों के लिए हैं जो कि हवलदार के लिए हैं, लेकिन इन CBIC यानी कि department of revenue and fewer post of MTS, जो कुछ पोस्ट होंगे एमटीएस में उसके लिए 18 टू 27 इयर्स हैं। इसके बाद यदि बात कर लेते हैं तो यहाँ पे इन्होंने, अ, बता दिया है कि अपर एज लिमिट जो है किसमें किसमें रिलैक्सेशन दिया गया है। तो एस सी एस टी वाले हैं यदि आप तो आपको 5 साल का रिलैक्सेशन, ओ बी सी वाले हैं तो ये तो आपको 3 साल का रिलैक्सेशन, उसी तरीके से पी डब्ल्यू डी वाले हैं तो 10 साल का रिलैक्सेशन और भी सारे रिलैक्सेशन आपके कैटेगरी वाइज के हिसाब से यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है। यहाँ पे इन्होंने इसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात किया है जो कि thirty four two thousand twenty two तक के लिए एप्लीकेबल है, जो कि यहाँ पे इन्होंने बता दिया है कि यानी कि जो आपका मैट्रिकुलेशन है वो thirty four two thousand twenty two तक कंप्लीट हो जाना चाहिए। इसके बाद इन्होंने यहाँ पे बताया है कि एप्लीकेशन फ़ी क्या होगी, तो एप्लीकेशन फ़ी हंड्रेड रुपीज़ भी होंगी जनरल वालों के लिए और एससी और वोमेन कैंडिडेट्स के लिए, और इसके साथ जो पर्सनल विद डिसेबिलिटी पीडब्ल्यूडी वाले हैं, एक्स सर्विसमैन वाले हैं, उनके लिए कोई भी फ़ी नहीं लगेगी।
यहाँ पे इन्होंने सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में बता दिया है, सारे एग्जामिनेशन सेंटर्स आपको ऑल ओवर इंडिया मिल जाएंगे। यहाँ पे इन्होंने scheme of examination, examination pattern क्या रहेगा, तो इन्होंने पेपर वन जो बताया है सीबीटी बेस्ड होगा, जो कि जिसमें कि इन्होंने general English, general intelligence reasoning, numerical aptitude और अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस के, के का सब्जेक्ट रखा है। और इसमें जो 25 मार्क्स रहेंगे सब्जेक्ट इस सब्जेक्ट में। और जो इस पेपर का जो टाइम दिया है इन्होंने 90 मिनट्स का टाइम दिया हुआ है। इसके बाद इन्होंने पेपर टू के बारे में बताया जो कि डिस्क्रिप्टिव होगा। इसके ये सब्जेक्ट जो इन्होंने इसमें बता दिया है शॉर्ट एसे होगा और एक लेटर इंग्लिश होगा जो इसमें बताया गया है, और ये 50 मार्क्स का होगा इस सब्जेक्ट में, जो इसके लिए आपको 45 मिनट्स दिया जाएगा। इसके बाद इन्होंने यहाँ पे फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट के बारे में बताया है, जो कि वॉकिंग और साइकिलिंग होगा, मेल और फीमेल कैंडिडेट्स का अलग-अलग जो कि टेस्ट लिया जाएगा। इसके बाद उन्होंने PST physical standard test के बारे में बताया है, जो कि मेल के लिए 157.5 सेंटीमीटर बताया है, जो कि चेस्ट 76 सेंटीमीटर तक बताया है, और फीमेल के लिए 152 सेंटीमीटर हाइट और वेट जो बताया 48 केजी तक के लिए बताया हुआ है इसमें। इसके साथ यदि आपको बात करते हैं एक और जो इम्पोर्टेंट बात है यहाँ पे मोड ऑफ सिलेक्शन में इन्होंने यहाँ बता दिया अनरिजर्व के लिए 30%, ओबीसी के लिए 25%, ऑल अदर कैटेगरीज के लिए 20% इन्होंने इसमें बता दिया है। पेपर टू में भी इसी तरह से अनरिजर्व के लिए 40% और ऑल अदर कैटेगरीज के लिए 35% इसमें इन्होंने मेंशन कर दिया है। तो यही था इस नोटिफिकेशन में। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड सर्कल में, ताकि उनको भी इस नोटिफिकेशन के बारे में पता चल जाए, और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा इस चैनल को। तो चलिए मिलते हैं आपको नई, एक नई वीडियो में नई नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।